दिवाली पर गलती से भी किसी को यह मिठाई मत दे देना। देने का तो छोड़ो, देने की सोचना भी मत। और जानते हो क्यों? क्योंकि इस मिठाई के चक्कर में आप भिखारी बन सकते हो। दरअसल, इस मिठाई का नाम एग्जॉटिका है और यह भारत की सबसे महँगी मिठाई है। इसका रेट पचास हज़ार रुपए किलो है। इस मिठाई को बनाने के लिए दक्षिण अफ्रीका, ऑस्ट्रेलिया, यूरोप और अन्य देशों से इंग्रेडिएंट्स मंगवाई जाती है, इसलिए इसकी कीमत इतनी ज़्यादा है। सोचिए, अगर आपने ये पचास हज़ार रुपए किलो वाली मिठाई दस लोगों को भी दे दी तो आपका काम खलाश ही है। वैसे भी दिवाली पर मिठाई खरीदता कौन है? इधर मिला उधर दे दिया, यही चलते रहता है। नंबर सात पे है स्ट्रॉबेरीज अर्नॉड। ये दुनिया की सबसे महँगी मिठाई है जो न्यू ऑरलियंस के रेस्तरां अर्नॉड में बनाई जाती है। इस मिठाई की कीमत करीब तेरह लाख रुपये किलो है। आप सोच रहे होंगे कि आखिर इतनी महँगी क्यों है? इसमें इस्तेमाल की जाने वाली स्ट्रॉबेरी दुनिया की सबसे महँगी और दुर्लभ स्ट्रॉबेरी होती है। नंबर छह, डायमंड फ्रूट केक, जिसकी कीमत करीब ग्यारह लाख रुपए है। जी हाँ, आपने सही सुना। इस केक को बनाने में प्रीमियम क्वालिटी के ड्राई फ्रूट्स और जापानी वाइन का इस्तेमाल किया जाता है, लेकिन इसे इतना महँगा बनाता है इस पर सजाए गए असली हीरे। यह केक दुनिया के कुछ चुनिंदा बेकरी में ही मिलता है और इसे खरीदने के लिए आपको पहले से ऑर्डर करना पड़ता है। नंबर पाँच, द एब्जर्डिटी संडे, जिसकी कीमत करीब आठ लाख रुपए है। न्यूयॉर्क के सेरेंडिपिटी तीन रेस्तरां में मिलने वाली यह आइसक्रीम संडे खास है। इसमें तेईस कैरेट के सोने की परतें, दुर्लभ कोको और एक एंटीक चांदी का चम्मच शामिल है। यह चम्मच आप अपने साथ घर ले जा सकते हैं। नंबर चार, लिंडेथ होवे कंट्री हाउस। इसकी कीमत करीब छह लाख रुपए है। इंग्लैंड के इस मशहूर होटल में बनने वाला यह पुडिंग दुनिया के सबसे महँगे चॉकलेट्स से बनाया जाता है। इसमें शामिल किए जाते हैं चार अलग-अलग तरह के विदेशी चॉकलेट्स जो दुनिया के अलग-अलग कोनों से मंगवाए जाते हैं। नंबर तीन, फ्रोजन हाउते चॉकलेट, जिसकी कीमत करीब पांच लाख रुपए है। इस आइसक्रीम को खास बनाता है इसमें इस्तेमाल होने वाला दुर्लभ वेनेजुएला का काकाओ। इसके ऊपर 24 कैरेट का सोना और स्विस चॉकलेट ट्रफल्स लगाए जाते हैं। यह आइसक्रीम एक खूबसूरत गोबलेट में परोसी जाती है जो क्रिस्टल से बनी होती है। नंबर दो, क्रिस्पी क्रीम का लक्स डोनट, जिसकी कीमत करीब चार लाख रुपए है। इस डोनट को बनाने में इस्तेमाल होता है दुनिया का सबसे महँगा चैंपेन, जिसे डोम पेरिग्नॉन कहा जाता है। इस डोनट पर 24 कैरेट के सोने की परत चढ़ाई जाती है और इसे एक खास हैंडमेड बेल्जियम चॉकलेट से सजाया जाता है। नंबर एक, गोल्डन फीनिक्स कपकेक, जिसकी कीमत करीब तीन लाख रुपए है। दुबई के मशहूर बेकरी ब्लूम्स में बनने वाला यह कपकेक इटली की खास वैनिला, युगांडा के दुर्लभ चॉकलेट और 23 कैरेट के खाने वाले सोने से बनाया जाता है।